Haryana में जिला कुरुक्षेत्र के शाहाबाद मारकंडा तहसील में शुक्रवार को Congress के राष्ट्रीय प्रवक्ता रणदीप सिंह सुरजेवाला और पूर्व हल्का विधायक अनिल धंतोड़ी सहित अन्य कार्यकर्ताओं ने Haryana सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया। प्रदर्शन की असल वजह है Haryana सरकार द्वारा किसानों को Dhaan न लगाने का फैसला, जिसे विपक्ष किसान विरोधी फरमान बता रहा है। मीडिया से बातचीत में सुरजेवाला ने मुख्यमंत्री मनोहर लाल पर जमकर आरोप लगाए। साथ ही पूर्व विधायक अनिल धंतोड़ी ने मौजूदा जेजेपी विधायक रामकरण काला को भी घेरा। चलिए दिखाते हैं क्या कहा Congress के दोनों नेताओं ने।
उत्तरी Haryana खास तौर से कुरुक्षेत्र, शाहाबाद, बबैन, पीपली, सीवन, गुलाचीका, पुंडरी, यहाँ के किसानों से दुश्मनी निकाल रही है भारतीय जनता पार्टी और जजपा सरकार। खट्टर साहब को पता नहीं क्यों उत्तरी Haryana के किसान के पेट पर लात मारने की पड़ी है। अंग्रेज की सल्तनत ने भी कभी ये नहीं कहा किसान को कि वो अपने खेत में क्या उगाए, क्या लगाए। जमीन मेरी, बाप दादा की जमीन, मलकियत मेरी। खट्टर साहब कैसे बताएंगे कि उस जमीन में मैं Dhaan की खेती करूं या ना करूं? किसान के साथ इससे बड़ी जुल्म और जाति हो ही नहीं सकती। और शाहाबाद के तो हमारे साथी जानते हैं कि दादूपुर नलवी रिचार्ज कैनाल, जिस पर 450 करोड़ रुपया खर्च हुआ और जिसे Congress पार्टी की सरकार ने 2000 एकड़ जमीन एक्वायर करके बनाया था, ये पहले मुख्यमंत्री हैं Haryana के इतिहास में 53 साल में जिन्होंने बनी हुई भूजल सिंचित करने और भूजल ऊपर उठाने वाली रिचार्ज दादूपुर नलवी कैनाल को पहले बंद कर उसको भरने का आदेश दिया और उसके बाद अब कुरुक्षेत्र और कैथल के किसान को ये कह रहे हैं कि तुम अपनी मलकियत की जमीन के अंदर आप Dhaan की खेती नहीं कर सकते। अभी कोरोना का समय है, इसलिए 4-4 साथियों के साथ धरने पर बैठ रहे हैं। 10 के 10 ब्लॉक Haryana के जहां प्रतिबंध लगाया गया है वहां हम एक सांकेतिक एक-एक घंटे का धरना अभी रखेंगे और जैसे ही कोरोना का प्रकोप खत्म हो जाएगा तो फिर बड़ा कार्यक्रम किसानों को लाकर करेंगे।
विधायक ने तो भारतीय किसान यूनियन के धरने में कह दिया कि Dhaan लगाइए, हम आपके साथ खड़े हैं, तो उस पर आप क्या कहेंगे?
आप विधायक जी से जाकर के पूछिए कि आप सरकार, मौजूदा सरकार में अब जजपा जो है साथी है और सरकार में है, वो कब उन्होंने किसानों के लिए कोई धरना या प्रदर्शन किया बताइए। आज वो सरकार में इस्तीफा दे। मैं मांग करता हूं कि यहाँ के जो विधायक हैं, विधायक जी, या तो आप अगर आप ये कहते हैं कि मैं उनके साथ हूं, Dhaan लगवाइए, तो आप इस्तीफा दीजिए सरकार से, सरकार से अपना इस्तीफा वापस लीजिए। फिर हम जानते हैं कि रामकरण काला जी सरकार के साथ नहीं है। कहने से क्या होता है, करके दिखाइए। हम करने में भी विश्वास रखते हैं, आज हमने करके दिखाया है। और
ताज़ा अपडेट्स के लिए Arth Parkash TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।